हाई आप देख रहे हैं मासमीडिया नेटवर्क अवाम की आवाज बसवकल्यान के अगर बात करें बिदर्डिस्टिक के बात करें पुरे करनाटक की तो जनरल एलेक्शन होने वाले हैं जनरल एलेक्शन को लेकर हमारा सिलसला शुरू हो चुका है हम लगातार आप तक अपडेट पहुंचाते रहे हैं पहुंचाते रहेंगे आज हमारे साथ मौजूद है बिदर्डिस्टिक स्पोक्स परसन जेडियास के जनाप आकाश खंडाले सब सबसे पहले तो मासमीडिया क इस तरह से स्थार्ट करेंगे के बसवकल्यान बाई-ऍलक्षों को लिएकर बात करेंगे सबसे पहले मेला सवाल होगा कि बसवकल्यण वाएलक्षों में जEडियस की जो हार हुई किया नतायच थे क्या पर你 करें सबसे पहले मास मेड़ा के माध्यम से आपने हमको बुलाया और हमको अपने अच्छे लफजों में हमारी जो अप्रिशेशन किया इसके धन्यवा और किसी भी कारे करता के लिए बूत से लेकर डिस्टिक तक जाना यह बहुत ही अच्छा सफर था तो मैं आपके जो वर्ड से इसके लिए शुक्रियादा करता हूं और आपके सवाल के तरह पाता हूं मैं कि देखिए हर एलेक्षन में क्या हां अलग रहता है बाइलेक्षन भी एक अलग था और बाइलेक्षन में सब हमारे स्टेट की जो लिडर थे यहां पर आये थे आकर उनने कैंपिनिंग की कैंप का और लोगों को कनेक्ट होने का हमको समय कम मिला इसके लिए क्या है रिजल्ट अलग रहा लेकिन बाइलेक्शन बात से हम बहुत सब्सक्राइब कर हम हर बूत तक पहुंच कर बूत लेवल पर कमेटी बनाई है उसके बाद मेंबर्शिप जो है जो लोग काम कर सकते हैं वैसे लोग मेंबर्शिप भी हम बने गाव गाव में जाके बनाई है तो बाइलेक्शन से जो हमको देड़ दो साल का टाइम मिला तो इसमें जेडियस जो है बहुत ही ग्राउंड लेओं से इंप्रूव हुई है ऐसा मुझे लगता है बात करेंगे जेडियस की बसवकल्यान में एक रूमर से अफ़ा पहल रही है कि जेडियस के जितने मैक्जीमम वरकर्स जो थे कारेकरता जो थे मलिकर जुन इस खोबा के घर गए और उनसे म किट मांगना अलग देखे पार्टी संगटन अगर किसी व्यक्ति से मजबूत होता हो तो हर्रे का वेलकम करना पार्टी कारेकरता का धर्म है यह पार्टी कारेकरता जो गए थे उसमें भी शाह मिल था बोलने की बात ने वो जो जिस वीडियो के आप जिक्र कर रहे है पार् अगर एक वक्ति से मजबूत होता है तो उन्हों आने का वेलकम हम करते है और रहे बात उन्हों पिछले दो तीन महिने से लगातर क्या है उनका जो आफिशेल पेज है उन पे जेडियस के जो एक्टिविटी से शेयर कर रहे है लोगों में भी क्या है जेडियस कि आफ्त में है तो वनों जिसको भी सोग भी टिगेट दे सोकल्यान का जो भी कैंदिट हों दो हम उनके लिए क्याम करने हैं हमने कभी किसी कैंदिट के लिए कारेकरतह्या नि अफ्लेग्शन ने दिया ख़ए बहुत... और बहुत सारों लोग मांगे इस वर जनरल एलेक्शन से आपको नहीं लगता है कि मलिक अरजुन खोबा के बचाए जो लोग पहले से कौंग जेडियस में हैं जिन्होंने जेडियस को कभी छोड़ा नहीं जो बीजेपी में नहीं गए आननद पार्टी लाँ और बहुत सारे मेले उनके आश्राओं पर पानी भीर जाएगा नहीं देखिए यह नेक्सराल बात है कि कोई भी जो कार्यकरता काम करता रहता है पार्टी में समय देता है पैसा लगाता है लोगों को जोड़ता है तो वाका ही उनके महनत की भी फल मिलना चाहिए अब कार्यकरताओं का काम रहता है काम करना है अब लिए हम सब कार्यकरताओं को जो करना है वह हम हमारे तरिके सी करेंगे बाकि हाई कमांड आपने खुद सर्वे टिम बेशती है हाई कमांड को जनाव वेसरपली खाधिर साहब का रिपोर्ट अच्छा है तो उनको क्यूं ने देते या दुसरे और बोटे हैं नहीं है आज प्रजेंट जो सत्ता में रहें वेल्कम करते तो बीजीप के हराने हैं और मान लीजिए Congress से विजी सिंग को टिकेट मिल जाता है तो यह दो होंगे उसके बाद अगर लिंगायद धरम से किसी को टिकेट मिलता है क्या आपको नहीं लगता कि वो सारा का सारा ओर्ड पेंग कांग्रेस का खाएगा मैं आपको लिख के देता हूं कि जीती नहीं सकते हैं इनका ग्राउंड लेवर में कुछ भी काम नहीं है इनका जो काम है सिर्फ और बशकलेंग के 124 गल्ली में सीमित है maior करना कि हम आपके लिग खिद्मत कर सकते हैं यह भरोसा कहें-णदा स्वेकुलर कर सकती है तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में जो लड़ाई होगी, GDS की और BGP की लड़ाई होगी, कांग्रेस इस लड़ाई में कहे भी आपको नहीं दिखेगा, भले आज लोगों को यह क्या है, मजाक क्यों लेते हो, लोगों को क्या है, सीरिस नहीं लेते हो, लेकिन सच् जो इनके कॉंपटिशन में सबसे आगे रहेंगे, आखरी सवाल में रही होगा, क्या आपको नहीं लगता कि मलिकरजन खोबा अगर GDS ना छोड़ते, अब तक हमेले होते, मिनिस्टर होते लास्ट सेशन में, क्या घल्ती कि मलिकरजन खोबा ने GDS छोड़कर, देखो, यह जाएंगे, मैं एक्जाक्ट आंसर चाहता हूं, देखेंगे, मेरी बात सुनिए, कि क्या करता है, कैसा करता है, उनको उपर छोड़े सा है, हमारा संगटन के नाते इतना ही सवाल है, कि हमरे पार्टी में, हमारे पार्टी का ML है कैसा बनेगा, इसके ओपर हम चर्चा करने के इसे तो मेरी इच्छा है कि जडेस की पूरे सीट आना, एक सुप्ती सीट होना, हमारा अगर आणना को और पांच साल आगर आमको प्रेड मिरता आता है, तो करनाटक में क्या है, जो जातिवादे जो महाल बना है, हिजाब का इशू हों दो, जो जटका कट का इशू हों दो रहे बात व्यक्ति की, तो व्यक्ति को खुद आकलंग करना चाहिए कि किस समय क्या करना, और रहे बात मलिकरण खुपास साब की हमारे पार्टी के सिंबॉल से दो बार एमेले रहे चुके है, और हमारे जो हाई कमांड है, उनसे भी बहुत बार उन्हों क्या है, जाके मिले के सकते हैं, नहीं को रहे ऐस के समय को चाहिए, कि अगर भी अनुक्ति के सिंवलlıपन करा। नहीं इनको दोनों के छोड़के बाए खादरिस साब को और एक बर 2023 में टीकिट देकर उनको लगा कि पार्टी स्ट्रांग होती हो जीत सकते हैं तो उनका भी हम विलकम कर से आप आप से मार्किंग चाहूंगा शर्णू सलगर को दो साल के उनके रिपोर्ट कार्ड में मार्क क के हलत है रोड जो मना एक एक चैनल रहे जिए और वे स्कूलऋ रहे चोंगा क्या है आदमी ज्यादा दिरक लोगों के दिल में नहें रहे सकता अब शर्णू सलगार जी का बात से अब तक का यह वर्किंग कल्चर ने देखा है उनके पाल्टी के अंदर बिकार्य कर रहा है और फिर एक बार जनता दल से कुलर का यह मेले बनाना यह एक है उद्देश से हम लोग काम कर रहे हैं अब बात करेंगे हमनावाद के क्या लग रहा है अपको तो पुछने के ज़रूरत नहीं हमनावाद में क्या हो रहा है देखे लोकल कारेकरत अपोज हो गया है जेडियस के वह कह रहे हैं कि अध्मिक उतार देंगे हम यहां कई सालों से महनत कर रहे हैं हमें टिकट की उम्मीद थी पर देखेंगे उनके अगर वाले सदर रहेंगे पिता जी तो कैसी तरह ऐसी परशूर से उतार दिया जाएगा लोकल कारे करता हूं नेगलेक्ट कर दिया जाएगा देखो कुछ तो लोग कहेंगे लोग काम है कहना तो हमों को इतना ही पता है कि बिदर डिस्टिक में चार इसे सीड है जहां पर जनताद सेकुलर बहुत स्ट्रॉंगली क्या है कंटेस्ट करके जीतने के लिए टार्गट रखी है बिदर बिदर साउथ हमनाबाद बसक लिया और भालकी और आवराद में भी कहा है हम लोग पूरी जोर लगा रहे है तो यह चार कॉंस्टिटू से बहुत ही फोकस है आने वाले समय में इस चार कॉंस्टिटू में आपको अच्छर चल दिखेगा बीदर ये बात करेंगे बीदर साउथ की बंड़ापा खासिमुरू कह है रहेंगे इस बार उनकी सीट बहुत खत्रे में कि अशुख खेंडी साब को जेडी कॉंग्रेस का मिलने वाला है बीजेपी से कोई आएगा आप जेडियस से रहेंगे त्री कोणी मुखाब्ला होगा जिसमें जेडियस और कॉंग्रेस फोर्ड बाटलेंग और कोई बीची पिक आदमी जीच आएगा क्या लगता आपको बंड़ापा खासिम्पूर साब उनकी खत्रे में हाए देखो आशुक खेंडी साब अभी इलेक्शन लेड़ रहें दो साल साल दो टर्म उन्हों बंड़ापा साब की खिलाप का जो ग्राउंड में नेर्ख है उनका इतना बड़ा ही शेक्सियत होने के नाते दो बार मिनिस्टर होने के नाते एक सामन्य आदमी आये तो उनका जो बीहेवर है इससे हमें पता चलता है कि बंड़ेपा कशिमपूर साब जो है आजाद शतुर है शतुर भी यह मानते है कि सिर्फ नाम के लिए वह इलेक्शन लड़ने वाले हैं तो मुझे यह पता है कि हमारे जो नेता है बंड़ेपा कशिमपूर साब इस बार और एक बार इमेले बनने वाले है और और एक बार जंताद सेकुले के गवर्मेंट में उनको बड़ा होदा मिलने वाला है बिदर इन्होंने भी टिकेट के लिए मांग उठाई है किस तरह सिजूशन देखें मैं क्या बहुत हो एमेले की खौईश रखना एमेले के लिए काम करना हर एक इनसान का राइट है और पार्टी में डेमोक्राटिक कल्चर दिखाता है कि कौन-कौन मितला हम पार्टी में टिकेट मांगना यह डेमोक्राटिक कर्चर है हमारी पार्टी डेमोक्राटी मानने वाली है और मुझे जहां तक बात मुझे महलूम है कि यह सब लोग काम कर रहे है लेकिन पार्टी में जो नियोजीत अभ्यरती बोलकर ट्रेनिंग को बुलाए थे हमारी डिश्टी प्रेश्टी प काम कर रहे है तो उनका और इन सब लोगा कॉडिनेशन है अब वह बिदर कॉंस्टिशन के बारे में क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं यह सब हाई कमण तेक करने वाली है तो उसके हिसाब से आने वाली समय में बिदर में रही कांड साब को क्या है लोग डेख चुके है और व्रक्किन क्लशर देख चुक तो उनको भी क्या है हटा कर यहाँ वहाँ पर भी जेड़ेस जन्ता दो सेकुलर जो की सही माइने में सेकुलर पार्टी अईसा उनको चांस देने का मन जो है जन्ता ने बना लिया है दो सवाल आखरी उसका एक ही जवाब चाहिए दो सवालों का करनाटक में जीडिस कितने सीट ला रही है इस वार हम 123 सीट कंप्लिट लेंगे फूरा मिजोरिटी हमारी होंगे इस बर करनाटक में विदर डिस्टिक में 6 सीट है टोटल 5 सीट है अगला सवाल मेरा यह रहेगा आपसे के बसौकर्यान की लोकल बॉडी डिसॉल्व हो गई इस तरह की नीज आई आपके जो सीटी प्रसिदेंट या प्रसिडेंट थे तालो का प्रसिडेंट थे अरशद महागवी साथ उन्होंने और उस वीडियो में मैंने देखा कि एक अ तालो का प्रेशिडेंट वो अकेला बैटकर अकेले प्रेस कॉनफरेंस करकर प्रिवेस केंड़िड भी उसके साथ दिखाए नहीं दे रहा है क्या जडियास में चल रहा है इसी कोई बात नहीं है कोई बॉड़ी डिज्वाल होगे रहा नहीं की है उसका ऐसा मतलता है हर पार् सब्सक्राइब और बाइब के बाइब के उसकी आàngने के बाद स्थ्केट सब्सक्राइब करते हैं कोई ब्रेंस करता हो partly जो है सबस्क्राइब कर देक को है आ और बहुत सारे इसे नाम है जिनके पहचान जो है वो पोस्ट से भी बड़ी है तो पोस्ट लेकर काम करना यह कोई क्या है बड़ी बात नहीं और मैं हमेशे यह कर रहा हूँ जब अप्रिशियेट ना करकर ही जनाब यसराब ली खादरी के टर्म में जेड़ेस में इतने खतलाफात आए जनाब शबीर साब का इंटर्विव मैंने लिया था उनके घर जाकर उन्होंने जिस तरह के अलफाज यूस किये जेडियस पार्टी और जनाब यसराब ली साहब के लि संच्अ कishow ich को कुछा रहा है देखिए यह का मिलना प्रिश K paso ti mokro क Menar they have a couple कोई गहरा है झarta लेकिन लास्ट में जो बड़े लोग है उनकी सब्सकतर बुलाकर समझा कर सबको साथ लेकर जाना देना तो आने वाले समय में भी हमारे पर्टी के जिम्मेदार है बंड़वा खाशनपुर साभ है वेस्टइड पर्सञेंट है कुमार सवमी जी है सब लोग यह सब को साथ में कवाड़ेंबें करने वाले हैं यह програм sexual काम करने हुम हों एक बार हमारी सरकार मिलने के बाद जंता के लिए काम करने के लिए हर कार्रा काम करосьंग यह करता किस्तनों का करद माफी की ह। महिलाओं का जो समस्या यह हो यह बाकि कोई जो मुद्धे हैं उसके लिए ही काम करते नजर आया है तो आने वाले समय में में सब को साथ बिठा कर जो है हाई कमांड और जिनको जिम्मेदारे बसो के लिएन के देने वाली वो सब साथ में रिखे काम करेंगे ऐसे में आपक्ष में बäsूँ करा करता इसे दिए झी कुने करेंदा करेंदां और तरह समय में हैं तो चाम के लिए चाया है जो जा है अंआ सिम्मेदारे